सबसे पहले तो आपको आपके परिवार को बहुत बधाई क्योंकि एक्जाइम क्रेक करना असान नहीं है सब्सक्राइब करना इतना आसान भी नहीं है तो वाकई में बहुत खुशी की बात है हेलो सर कॉंग्रेचुलेशन्स थैंक यू थैंक यू आप लोगों की गाइडेंस और बचों की मेनत जिसे ही सारा चीव हो पाया आप पूरी टीम का थैंक्स बिल्कुल बिल्कुल सर देखें गाइडेंस तो हमारी हमेशा रहती है लेकिन स्टूडेंट्स कोई करके दिखाना है और यह एक्जाम में कुछ ऐसा है कि इसमें रिजल्ट हर वार ना टैन या ट्विंटी परसेंट ही आता है तो इसमें आना इतना आसान भी नहीं होता तो डेफिनेटली डॉक्टर निशेट हाकूर ने कुछ तो एक्स्ट्रा किया होगा जिस वज़े से उनका ऐसा रिजल्ट आया है तो वह खुशी तो मैं इनके और आपके चेहरे पर देखी सकता हूं बिल्कुल हम यह कहते कि जो आपने गाइड किया और बिल्कुल उसी साब से इन्होंने उसको अचीव करके दिखाया तो इसलिए आपका भी उतना ही योगदान है बिल्कुल बिल्कुल देखो स्टूडेंट का तो योगदान होता है हमारा भी होता है लेकिन बैक्गराउंड में जो पेरेंट्स की मेहनत होती है न वह सबसे ज़्यादा होती है यह तो हम भी जानते है थैंक्स थैंक्स वर देट क्यूंकि डॉक्टर निश्य से अभी में डिटेल में समझूगा कि उन्होंने कैसे कैसे प्रिपेर किया क्योंकि इनके काफी दोस्तों का नहीं भी होगा और वहुंगे जिनका आगे उन्हें प्रिप्रेशन करनी है तो आप ज़रूर्व शुब काम नहीं और आशा करता हूं कि आगे भी डॉक्टर निश्य अपने प्रोफेशनल करीव में इससे भी बड़े-बड़े माइल्स्टोंस अचीव करें बिल्कॉल बिल्कॉल आप लोगों की ऐसे ही गाइड़स मिलती रहे और यह कंटीन आपके तच में रहे ही हमारी इस तर मेरे खुद के हाँ अभी काम रहे हैं जैसे आपसे बात कर रहा हूं ना ने देखो मेहनब तो है तो थोड़ा अपने बारे में बताओ अपना कॉलेज आपका स्कोर कैसा रहा कैसे आपने प्रिपरेशन की तर मैं एक्च्वल में ना युक्रेइन से हूं खारकेव से क्राइद जो मेने नाट्टि अंपरिय दिया था यह मेरा भी सांट साइम जैसे कि अभी पासाइट हुए थे और तर जैसे कि आपको Engineers लाइव लोता है बहु κάν कालग हुता है लाइक है तोWow तो यह understood इस को बहुत सी चीजे पता लगे की मैं कैसे के सिश्टम है कैसे पढ़ना है इस चीज़ जुरूरी होते है कोण सी जुरूरी नहीं होती तो कतने स्कोर्स सी कितना स्कोड अप लें पिछली बार से इस सर पिछली बार से सर 148 तो पिछली बार भी आपका जरास ही रह गया था यह सोच के बनाया था कि 200 प्लस हम टार्गेट रखेंगे तो तब भी हमारी ना चाहते वए पांज दस गलते हैं हो ही जाती इंग्जाम में अपका लास्ट जीटी दिया था मेरे टू हंडड़ फिफ्टी से उपर गये थी बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया तो आपने जीटीज का पुरा फाइदा उठाया तो आपने पिछली टाइम वह नहीं किये थे जो आपने मन 80 numbers के 40 numbers के जो late 90s सर उसका बहुत benefit हुआ है actual में सर होता गया था कि जैसे हमने revise करना है तो सर एक्जैक्ट ना हमें idea नहीं होता था कि हमने चीज क्या revise करनी है पर होता गया था कि वो जो 80 questions होते थे ना वो as a मैं 80 questions ही solve करता था वो as a मेरे 80 topics होते थे जिसमें वो जो जिसमें वो quick revision हो जाती थी जो 80 topics की तो सर वो बहुत beneficial रहा है बहुत ही ज्यादा मतलब वो बहुत ज्यादा beneficial रहा है हमारे लिए और मैंने तो सर सारे के सारे जितने भी से सारे तो और उसका सर एक फायदा रहा कि अगर कोई topic मुझे लगता है कि शायद मुझे यादता है बड़ exact कि exam में वो चीज ऐसे घुमा के डाल देते हैं कि हमें exact कभी कोश्चन नहीं समझ जाता कि वो क्या जैसे आपने सर mc की बताया थे ना तर वो मतलब सर आपकी जो गाइडेंसी मैं लग रहा था कि exact में कुछ नहीं नहीं कर रहा जो आपने मुझे बताया था जैसे आपके सर पी से हमके आपने बताया था कि आपको अपने दमाग नहीं ज़्यादा लगाना है आपको सिंपल कैल्कुलेशन या नहीं है सिंपल ही काम करना है और सिंपल ही करके आपने निकल जाना है इसर मैंने सुना paper 1 का इसी था या easy लगा पर complete सब्सक्राइब करता है कि आपको कैसा लगता है अब जैसे सब्जेक्स से फाइदा हुआ कि आपको क्राइब करते हैं आप का यहाद होगा तरह कि आपने एक आपने पिए उससे और बताए यह रिडैक्ट एकसिएशन है यह जो आपने पढ़ाती थी सर वो आप मानोगी नहीं सर वो डिरेक्ट लाइन टू लाइन वो कोश्चन आया था हमें चलो वैसे अगर में किसी स्टूडेंट को डिसेंबर वाले में अपियर होना है और वो मिशन प्रोग्राम जॉइन कर रहा है तो आप उसे क्या क्या पड़ सर आप लोगों जो हरवरी यह एक्साम की प्रेपरेशन कराते हो आप लोग सर नीट पीजी की भी प्रेपरेशन क्राते एपको लोगों का जो बोला हुआ एक एक शर्द भी नहीं मैंसर आपको भी पता हुन कि आपने गुरूं के ऊपर ट्रॉट करना चाहिए जो आपको गुरू करा रहे हैं, जो आपको बता रहे हैं उस्ते उस्ते उपर कुछ भी नहीं है क्योंकि सर मैंने भी तो सर आप भी की guidance से किया है मैंने भी तो ने बिल्कुल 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 तो अगर मैं student को कहता हूँ कि आप चार से छे महीने लगके मिशन प्रोग्राम को पढ़ लो लेट नाइट पीवाई क्यू कर लो सारे जीटी कर लो मेरेथान सेशन कर लो तो क्लियर हो जाना चाहिए सर उसको सर कुछ तो आइडिया होगा ना सर इग्जैक्ट का होता है सर जैसे देना पेपर आपके नदी Yoga अचाहिए यह जैसे जैसे पेपर आपके निसदीक आते हैं सब्धियिका क्यों क pytर आपको लोग सवाचल की बिलो शुकर्व एसके अचीज इनका ने हमोती है कि किससे पूछे क्या करें क्या और क्या करें क्या नकरें तो सर वो मेरी गलती हैं थी बड़ सर अगर आप एंडी नहीं भी कर पा रहे हो तो एट लिस्ट जो एंडी की जो टीचर वीडियो बता रहा है किसे आपको एंडी की ये बहुत है किसे और मैं मुझेख पढ़ारे जो तो न मैं मेरी इसनी कि अगर आप मुझे लाइप आ रहे हो तो मैं नीद आ जाती है कुछ आ जाती पर जब मैं खुद पढ़ने बैड़ता हूं तो मैं वही वही वीडियो मैं भी उसी 6 गंटे में कहतम कर देता हूं इस मेरा पुन्स खूनर कि आपके फर्च्छ मैंने वीडियो पूरा कंपाज्ण किया अन्याद किसम कोई आराएर की वीडियो नहीं देख कै जो मुझे जो मुझे ओरीजिनल वीडियो थी मैंने वह औरीजिनल वीडियो यह आप पिछले जो आपके टेस्टिस के E&D थे वह सारे मैंने फिर से रिपीट किये मतलब जो मेरे फर्श प्रोफ के हुए थे फर फिर से कंड प्रोफ के हुऊ वह भी फिर सर जो आपका तीसरी लैप थी वह सर फिर फिर फूरी के पूरी देखियो और सर मैंने कुछ नहीं पड़ा जो आप लोग पढ़ाते रहे बस आखे मंद की और बस जो मेरे टीचर पढ़ा रहे हैं मैंने सिर्फ वही पढ़ना है और किसी का कुछ नहीं सुनना और जो एक्जाम हो रहे हैं बस वो देना है मतलब इमानदारी से जो मैंने किया पूरा का पूरो मैं ग्रेट सेरीवलम फैन जो सच में बोलू तो शेरीवलम फैनली हो तर यह सर वही है सर मैंने आप मान सकते हो कि जैसे बच्चे कहते हैं कि नोट्स बना लो यह कर लो कर लो सर मुझे नहीं आते नोट्स मनाने या मैं सर कुछ नहीं करता मतलब मैं सर आपकी वीडियो देखता हूं या जो आपने क्य ज़ूरत है मैंले सर आप सी में अमी शर्ट हो गए या डोक्टर दिलीब सर होगे इतने सुन्दर नोट समनाते हूं तर जी जी रजी सर होगे तो वह सुन्दर मात्ते हो ना सर की मुझे नहीं लगता कि शायद कोई बुक पढ़ने की जूरत है कुछ और देखने की जूरत ह वो ही enough sufficient है हमारे लिए तॉक्टर निश्चे मैं काम करता हूँ मैं जो students आपके इस interview को thousands of students देखेंगे जिने preparation करनी है मैं summarize करता हूँ डॉक्टर निश्चे ने क्या बता है डॉक्टर निश्चे ने बार-बार ये बोला वो कुछ नहीं करते लेकिन उन्होंने सब कुछ गिना भी दिया हूँ उन्होंने क्या क्या किया है उन्होंने सारे lectures देखे लाइव नहीं देख पाए लेकिन बाद में देखे इन्होंने सारे grand test को utilize कि और last वाले grand test में 200 का score 200 से ज़्यादा का score लाके 5th rank अचीर की seribellum में इन्होंने सारे examination and discussion के videos देखे बाद में late night PYQs का इनको सबसे ज़्यादा फायदा हुआ और इन्होंने खुद मुझे बताया कि first, second और third lap में भी पूरे पूरे sessions इन्होंने attend की हैं तो I think Dr. Nisha आपने तो program को पूरी तरीके से जो utilize करा है आप से बढ़िया brand ambassador तो mission 200 plus program का हो जी नहीं सकता है seribellum के लिए मैं तो खुद कहा रहा हूँ कि सर हम आपके family हैं सर हम आपके बच्चेों की तरह हैं में भी शाद आप मुझे सर आज पहली वर मुझे से बात कर रहे हैं बड़ हम आपको रोज देखते से आपको रोज देखते से आपकी जैसे आप motivation देखते हो तो सर कभी-कभी हमारा money भी down हो जाता है actual में सर पते क्या है जैसे हम लोग फोरण से आते हैं तो हमारी एक image है कि आप जब तक आप exam clear नहीं करोगे तो आप 12 पास हो आपकी कोई value नहीं है तो सर एक वो भी चीज़े चलती रहती है दिमाग में अच्छा यह है अच्छा सर जैसे मैं repeated सा तो मेरे सासवालों का first time में बहुत तो का clear हो गया था तो एक खुद भी self doubt आता है पर सर जब आपकी वीडियो देखते से आप लोग आप सर आप होगे या दो वार दिया है क्योंकि सर वो अपने experience बताएंगे बड़ सर आप लोग ऐसे हो कि जो सर मेरे साथ से आप हर साल paper देते हो एक जैक सर मैं मानू तो आपने 20 या 25 वारी exam दे चुके होगे आप जैसे हर साल यह पढ़ते हो तो सर मुझे नहीं दखता कि आप से जादे कोई ट्रस्टी सोर्स और है यहां पर थैंक्यू सो मच वैसे मुझे FMG को पढ़ाते वे exactly इस बार 20 साल हो गए तो सर आप हर साल देते हो exam तो मुझे बताओ ना सर कि आप से जादे कौन अमें guidance दे पाएगा नहीं नहीं लेकिन देखो हम तो guidance देंगे लेकिन आपने क्यूंके एक्जाइम क्लियर करें आप आपका भी यही रोल आ गया है अब आपको भी आने वाले टाइम में अपने जूनियर्स को सही तरीके से guidance देना है जिनका exam विजबर क्लियर नहीं और उन्हें भी guide करने कि वह जो पढ़ाने वाला है उस तर इवन लगे आपने खुद अपना नीट पीजी का आपने खुद का अपने क्लियर किया exam तो सर आपसे बड़ी सरकोन ही होगी मतलब guide है सर फिर भी एक वरी क्लियर की है क्योंकि सर आपको हर बच्चे की स्टोरी पता है आपको पता कि किस बच् करोगे पर उसको अनलाइस करोगे और यह चीज आप 25 साथ से कर रहे हो तो सर खुद ही पताओ सर की आप से उपर को ने इस टैम नहीं नहीं अच्छा डॉक्टर निश्य आप मुझे बताओ इस वक्त आप कहां पे हो इंडिया में सर मैं सर नंगल पंजाब में हूं वाक्ट करके खुशी हो रही है नहीं हम तो जल्दी मिलेंगे भी अगर आप दिल्ली में होते मैं इसलिए पूछ रहा थे तो मैं आज आ भी जाता तो कोई नहीं हम मिलेंगे जल्दी यह सर नहीं हमारा रिष्टा बहुत बढ़ा है हमें तो अभी नीट पीजी भी करना है आना एक हमारा रिष्टा काफी बढ़ा ने तर नहीं है तो अबहुत दो गई लेक आप से बात करके ना बिल्कुल मजा आया क्योंकि आपने बिल्कुल दिल से बोला ने और चीज आपकी जो से अच्छे लगी सर जैसे ना अने घर से बढ़के कि मैंनों घर से पढ़के किया है सर जो सेरे विलम का जो एप है ना सर जो मुझे सबसे यह चीज लगी कि अगर आपका यही अपना तीन चाहसार पहले आया होता है तो सर हमें जैसे सर प्री प्लैडर भी अच्छे हैं मेरो भी अच्छे हैं बड़ वह इतने कोशली होते हैं कि कभी कभी सर उप जुग चैनल मेरे सबसे बड़ी प्रॉलम ती तर मेरे पास प्री प्लैडर का जूप था ठीक है उप सर मुझे पटा घ्र्र नहीं सबसे पODना कदने क्या करने मंलव मेरे पास fam सा मैस्मीर अक दोस्केश के आट ऑट तैं तंब मेंब्डों मेर ले उ हैं फिर वो कुछ ही नहीं देखते हैं पर सर ऐसा नहीं है उसको पता है कि आपको कौन से सब्जेक्ट इग्जेक्ट फिरू करने है ताकि बच्चे का मुमेंटम भी न खराब हो और बच्चे को वह चीज थोड़ी-थोड़ी समझ भी आती रहे और उसको थोड़ा-थोड़ा का अधर मैं आपको इमांदा रही से बस्टांस यह मेरा जो पहले जीटी का स्कोर जो मैंने दी ता हना था ना सर मैं अब इसलुए है ना कि हां अप्लोग मैं कर रहे हो नहीं कर रहे हुए कोई सरहने वाला कोई नहीं होता तो पर जब ढमारे देखते हैं नहीं आप लोगों सच में सब्सक्राइब और दोल्कश कोई और इस यह थैंक्यू ज़रूर आपस में मिलेंगे जब भी आप सी यह मैं अगर आता हूँ उस तरफ आपके पंजाब में तो मैं आपसे जरूर मिलूँगा थैंक यू सो मच तैंक यू सर आगे बढ़ते रहो तरक्की करते रहो तरफ आपकी का आशिवाद और आपकी गाइडेंस है तो सब कुछ मुंकिन है हम तो जुड़े रहेंगे और सब युक्रेयन से रहा हूँ तर मैंने वार भी देखी है मैंने करोना भी देखा है इवें तक कि आप सर मानोगे नहीं कि मैं फिर बापस युक्रेयन में चला गया था तर आपके सामने आप सरकार ने नियू रूज निकाल दिया कि आपको तीन साल के इंटर्शिप करनी पड़ मिडल क्लास सैमली की दुआएं लगती हैं सर इग्जैक पता हूं से सर मनी का और यह चीज़ें इंपोर्टेंस ही नहीं रखती है आज जो मलब दिलों से खुशी निकलती है ना सर वह आपने कोई काम किया और आपको मजब इतनी ज़्यादा कोई मैं दिल से दुआई कर रह थे कि उनका एक जो स्टूड़न था उसका ख्लेर हुआ तो उसके फाद ने उनको ना कचोरी खलाई थी तो वो खुद बोलते थे कि करता मैंने कचोरी खाई है मैंने इससे भी अच्छी और और चीपकवान खाए है पर जो उनके फादर ने मुझे वह खाई है और आज तक बिखिया तरक निश्चे ठाकूर आपकी फैमिली को दुबारा बताई है थैंक यू से थैंक यू से थैंक यू सो मच एंग रलाज़ना गार्ट राज।